Hi guys so welcome back to another video I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो guys आज है डेट सेवेंथ जुलाई एंड आज भी अपडेट आज अपडेट नहीं है। आज आज करेंगे गाइस वीकली जो मैं हर वीक में अपने इंडिविजुअल फंड्स के कितने महीने हो चुके हैं, कितने मंथ्स में कितना रिटर्न दे चुका है, ठीक है? तो ये एक एजुकेशनल पर्पस के लिए लाइक you know एक आपके लिए अच्छा रहेगा। सो that you know आप अपने लेवल पे और रिसर्च करो और देन अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पे इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है? या कर रहे हो या नहीं भी कर रहे हो, जो भी कर रहे हो एक लाइक you know आपको पॉजिटिव नेगेटिव दोनों समझो और अपने लेवल पे एक एजुकेट हो, ठीक है गाइस? सो आज पूरा मेरे जितने तीनों फंड्स है, Nippon India small cap fund and Axis small cap fund and Kotak small cap fund, तीनों को करेंगे कितना टाइम हो चुका है तीनों में, अब तक कितना रिटर्न दे चुका है और कितना एक्स I R R दिखा रहा है अब तक। ओके, तो ये पूरा डिटेल में आज इस वीडियो में बात करेंगे। बाकी आ, मेरा स्टॉक portfolio का भी बताऊंगा आपको मैं गाइस। जो लोग पहली बार वीडियो पर आए हैं आपको मैं जस्ट एक शॉर्ट में बता दूं कि आ, मैं mutual fund portfolio, stock portfolio का डे टू डे बेस पे लाइक you know एक मेरी जर्नी शेयर करता हूँ, बिकॉज अब मेरा फर्स्ट गोल है वन करोड़ अमाउंट रीच करना है मुझे। अब वो स्टॉक portfolio से या mutual fund से जहाँ से भी इन्वेस्टमेंट करते करते मैं ओवरऑल पहला मेरा first goal one crore amount है। उसके बाद दो गोल्स मेरे और है, twenty lakhs and one lakh sixty thousand, वो भी मैं लाइक you know उसके साथ साथ अचीव करना चाहता हूँ। बट ओवरऑल आप ये मेरा फर्स्ट एम तो यही है कि पहले वन करोड़ हो जाए, uh, बाकी उसके साथ साथ दूसरा भी सेकंड थर्ड गोल्स भी मैं धीरे धीरे हो जाए तो ऑल एंड गुड है। बट अब देखते हैं कब तक होता है। बट मैं डे टू डे बेस पे अपना जर्नी भी शेयर करते रहता हूँ। सो लाइक you एक एजुकेशनल पर्पस के लिए जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या कर रहे हैं, आप वीडियो से एक एजुकेशन के हिसाब से आप ले सकते हो कि लॉन्ग टर्म पे कितना positive negative compounding risk volatility जो भी है mutual fund स्टॉक portfolio में, आपको वीडियो से डेफिनेटली लॉन्ग टर्म से कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। बाकी इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना गाइज, ये एक रिकमेंडेशन मैं कभी देता नहीं कि आपको ये करना है वो करना है। आपको आप एजुकेट हो वीडियो से, बट डिसीजन और इन्वेस्टमेंट कभी भी कुछ भी कर रहे हो, फंड्स चूज कर रहे हो या स्टॉक चूज कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, आप अपने लेवल पे और रिसर्च करो और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे कभी भी इन्वेस्टमेंट करो। मेरा ये रहा Nippon India small cap fund. मैंने गाइस अक्टूबर से स्टार्ट किया था और आज ऑलमोस्ट नाइन मंथ्स हो चुके मुझे इसमें करते करते।
तो नाइन मंथ्स में उसमें इन्वेस्टमेंट करते करते गाइस मैंने टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना कर चुका हूँ? Three lakh thirty five thousand one hundred and five rupees के अराउंड। करंट वैल्यू है four lakh sixty six thousand one hundred and forty seven rupees के अराउंड। रिटर्न्स है गाइस इसमें thirty nine point one zero percent. बहुत अमेजिंग मुझे ये रिजल्ट दिया है अब तक। तो आप uh, मैं कह सकता हूँ कि अब तक नाइन मंथ्स का मेरे एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा ही रिटर्न दे रहा है। uh, मैंने तो एक्सपेक्ट किया था पंद्रह के, मतलब अभी कितना देगा वो तो कोई गारंटी है नहीं ना, कोई इसका कोई किसी को पता है कि कौन Mutual fund में कितना क्या दे सकता है या जो भी है स्टॉक्स या कुछ भी हो। बट uh, मैंने एक, एक होप रखा था कि इस हिसाब से कि पंद्रह परसेंट भी आ जाए तो सही है, but thirty nine point one zero percent अभी दे रहा है तो करंटली तो मेरे एक्सपेक्टेशन से काफ़ी ज़्यादा दे रहा है। बाकी इसमें देखेंगे गाइज एक्स आई आर आर तो seventy five point six nine percent दिखा रहा है, विच इज़ अमेजिंग. अब देखते हैं लॉन्ग टर्म पे वो देगा नहीं देगा, जो भी रहेगा मैं ऐसे डेली बेस पर अपडेट तो देता हूँ, तो आपको लाइक you know एक एजुकेशन के पर्पस के हिसाब से आपको लॉन्ग टर्म पे लाइक you know एक आइडिया मिलते रहेगा। फंड मेरा बात करेंगे गाइज तो कोटक स्मॉल कैप फंड है, uh, इसमें three lakh ten thousand seven hundred rupees के अराउंड डाला था, four lakh thirty nine thousand ninety five rupees के अराउंड अभी है, forty one point three two percent हो चुका है गाइज इसमें। और गाइज अभी ये मेरा इलेवन मंथ्स के ऊपर हो चुका है इसमें इन्वेस्टमेंट करते करते। अभी ये मेरा नेक्स्ट मंथ में आप पकड़ लीजिए गाइज कि नेक्स्ट मंथ फोर्टीन या फिफ्टींथ में अगस्त में अराउंड एक साल हो जाएगा इस फंड में मेरा। वैसे तो मेरा टोटल फंड तीनों मिला के मेरा इन्वेस्टमेंट अगर मैं करूं तो एक साल के ऊपर हो चुका है अभी मुझे, बट ये फंड में मैंने अगस्त में डाला था लास्ट ईयर, तो अभी अगस्त के मंथ में एक साल हो जाएगा मुझे। बट अभी फिलहाल देखेंगे तो forty one point three two percent दे रहा है। अब आगे कैसा देगा क्या देगा वो तो टाइम ही बताएगा, बट अभी फिलहाल के लिए ये भी अच्छा मेरा परफॉर्म कर रहा है। और इसमें एक्स आई आर आर देखेंगे तो sixty two point seven one percent के अराउंड। फिर देखेंगे गाइस तो मेरा एक्सिस स्मॉल कैप फंड है, इसमें कंप्लीट वन ईयर हो के ऊपर हो चुका है मुझे, चार जुलाई से मैंने स्टार्ट किया था इसमें। और अभी आज इसमें मैंने लास्ट वन ईयर में one lakh seventy six thousand three ninety three rupees के अराउंड मैंने इन्वेस्टमेंट किया हूँ, और अभी है two lakh thirty seven thousand seven hundred and seventy rupees के around current value, thirty four point eight zero percent है गाइज इसमें, तो which is amazing. Thirty four thirty percent के ऊपर ही दे रहा है एक साल में भी रिटर्न, तो अमेजिंग है। बाकी अभी आगे क्या परफॉर्म करेगा वो तो टाइम बताएगा गाइस, बट अभी फिलहाल के लिए अच्छा रिटर्न है, मतलब मैं खुश हूँ। और इसमें एक्स आई आर आर देखेंगे तो forty eight point four five percent. Channel का भी रिव्यू कर लेते हैं, four thousand one hundred and thirty seven subscriber हो गए गाइज। ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ, ज़्यादा दिखाओ गाइज। लेकिन और मैं ये बोल रहा हूँ गाइज, जो लोग मेरी वीडियो यहाँ तक देखा है अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। मैं mutual fund, stock portfolio, day to day base पे एक अपडेट देते रहता हूँ, और आपको भी चैनल से डेफिनेटली लॉन्ग टर्म पे एक एजुकेशनल पर्पस के हिसाब से आपको लॉन्ग टर्म पे डेफिनेटली चैनल से कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा। बाकी जो ऑलरेडी सब्सक्राइब है गाइज, आप लोग Instagram, फेसबुक, व्हाट्सअप सब जगह शेयर करो गाइज। इतना तो गाइज मैं आप सब लोग से एक्सपेक्ट करता हूँ। और अभी बात करें गाइज मेरा स्टॉक portfolio का, तो इसमें बताऊं तो अभी आज मार्केट बंद है, संडे है आज, तो आज मार्केट खुला नहीं है, कल खुलेगा। कल जब खुलेगा तब वीडियो बनाऊंगा तो आपको दिखाऊंगा करंट मार्केट में खुलने के बाद कितना क्या धमाका है। बाकी धमाका हो या डाउन हो, अप डाउन जो भी होगा मैं आपसे शेयर करूंगा। बट अभी फिलहाल करंट बात करें तो 9.14% का टोटल रिटर्न इसमें दे रहा है, twenty thousand one hundred and three rupees के around. Two lakh twenty thousand का मैंने इन्वेस्ट कर चुका हूँ गाइज इसमें, अब स्टॉक्स में। ये स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट इतना कर चुका हूँ, two lakh forty thousand rupees के अराउंड दिखा रहा है करंट portfolio वैल्यू। इसमें मैंने ये साल अप्रैल ट्वेल्थ से चालू किया था, ट्वेल्थ अप्रैल से इन्वेस्टमेंट चालू किया था 2024 में, और अराउंड अभी ये नेक्स्ट ये जुलाई फोर्टी ट्वेल्थ में, अभी समझ लो बहुत ऑलमोस्ट तीन महीना ही होने आ गया ऑलमोस्ट, अभी कुछ हार्डली चार पाँच दिन बचे। आप उस हिसाब से देखेंगे तो 9.14% है। बट देखो गाइस इसकी वोलेटिलिटी, मैं चैनल को लाइक you know बने रहो तो आपको मैं डे टू डे बेस पे तो दिखाते रहूंगा। तो ये ऐसा नहीं है, ये यहाँ से नीचे भी जाता है बहुत, फिर ऊपर भी जाता है। इसकी वोलेटिलिटी कोई लाइक you know बहुत ज़्यादा लाइक आप एकदम बोलते हैं ना प्रेडिक्ट नहीं कर पाओगे कि ये झटके बहुत देगा, ये झटका देता भी है तीन महीने में तो मतलब बहुत ही दिया है। बट अभी फिलहाल आगे क्या देगा क्या नहीं देगा वो तो मैं आपको अपडेट देते रहूंगा, तो आपको एक एजुकेशनल पर्पस के लिए इसमें भी एक आइडिया मिलते रहेगा। करते हैं मेरे Upstox mutual fund का, इसमें मैंने मई से स्टार्ट किया था इन्वेस्टमेंट, इसमें two twenty three thousand one hundred and two rupees के अराउंड इन्वेस्ट कर चुका हूँ। Five point one six sorry five point five six percent का रिटर्न है टोटल अभी तक। और uh, अभी देखेंगे तो Nippon India small cap, quant small cap and S B I small cap fund, ये तीन में मैंने डाला हूँ इसमें। और करंट portfolio वैल्यू है twenty four thousand three hundred and eighty seven rupees के अराउंड। तो अब देखते हैं गाइज आगे क्या होता है इसमें, कितना आगे कैसे देता है। कमेंट है भाई, पर यूनिट अलॉट होने के बाद एसआईपी कैंसिल करना है क्या, वो तो बता दे, तूने किसको भी रिप्लाई नहीं दिया है उस क्वेश्चन पर, पर फिर बोलते हो सपोर्ट नहीं करते, प्लीज भाई आंसर दे दे। आ, भाई देखो, जैसे ही आपको यूनिट अलॉट होता है उसके बाद कर दो एसआईपी कैंसिल। समझ लो कि यूनिट जैसे अलॉट हो गया आप कैंसिल कर दो एसआईपी, तो वो कैंसिल हो जाएगा। अभी तक तो मैं ऐसा ही करता हूँ, तो अभी तो फिलहाल आ, ये चलता है। तो मेरा तो हो रहा है अब तक, और अभी तक मैं जितना भी इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ मैंने ऐसे ही किया है, तो अब तक तो मेरा जब भी होता है मैं कैंसिल करता हूँ तो कैंसिल हो जाता है। बट आगे अभी कुछ चेंज होगा प्रोसीजर तो वो तब बात की बात है, बट अभी फिलहाल तो मैं ऐसे ही कर रहा हूँ। बाकी आगे कुछ चेंजेस होगा तो वो मैं, मुझे अगर अपडेट मिलेगा या मैं कर रहा हूँ या मुझे कभी ऐसे कोई एक्सपीरियंस होगा तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा। बट अभी फिलहाल के लिए तो जो मैंने आपसे शेयर किया अभी ऐसे ही हो रहा है। गाइस फिर वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। एंड गाइस ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ, ज़्यादा दिखाओ गाइस, लेकिन कभी भी कम मत दिखाना गाइस। और ये साल गाइस टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर का टारगेट है, तो गाइस ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो और ऐसे ही सपोर्ट दिखाओ। एंड गाइस बहुत सारा आप लोग अपना ख्याल रखो, ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।